नमस्कार, स्वागत है आपका एचटूडे की स्पेशल रिपोर्ट में। मैं हूं आपके साथ अनु शर्मा। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, जो चुनावी का मुद्दों का बिगुल है जो बच चुका है और दोनों ही पार्टी के उम्मीदवार जो हैं वो चुनावों में पूरी तरह से उतर आए हैं और दोनों ही पार्टी के उम्मीदवारों ने अपनी कमर पूरी तरह से कस ली है और प्रचार प्रसार जोरों शोरों से किया जा रहा है। तो आज हम आए हैं वार्ड नंबर छः हमीरपुर में, जहाँ से जो है वो रजनी वर्मा पार्षद के लिए चुनाव में उतरी हैं। तो आइए आपको रूबरू करवाते हैं उनसे और जानते हैं कि उनकी जो विकास की योजनाएँ हैं वो क्या क्या रहेंगी और लोगों का उनके प्रति क्या क्या सहयोग है। पहले तो मैम आपका स्वागत है एचटूडे की स्पेशल रिपोर्ट में। तो मैम आप हमें बताइए कि आप मतलब लोगों के बीच आकर कैसे प्रचार प्रसार कर रही हैं?
मैं वार्ड नंबर छः से रजनी वर्मा पार्षद पद के लिए चुनाव लड़ रही हूँ। तो मेरा ये हर संभव प्रयास रहेगा कि जो भी वार्ड में समस्याएँ हैं छोटी बड़ी, उनका निदान भरपूर हो। और जैसे ये बाढ़ में जो भी नालियों का पानी जो रास्तों के ऊपर बह रहा है और सीवरेज का पानी जो रास्तों के ऊपर बह रहा है, वो सारी उसकी, उसको सही ढंग से करवाया जाए। और जो लाइटें हैं, जिनके घरों के बाहर लाइटें नहीं हैं, जो रास्ते में लाइटें नहीं हैं, वो उचित लाइटें वहाँ पे लगवाई जाएँ। और जो पानी की व्यवस्था है वो भी ढंग से हो, जैसे ऊपर टेरेस का पानी जो है वो, बारिश का पानी जो है वो भी सही ढंग से नहीं, उन, उसका निकास भी सही ढंग से नहीं होता है, तो वो भी सही ढंग से हो।
तो आप हमें बताएँगे कि पहले जो मतलब आप पहली बार इलेक्शन लड़ रही हैं या फिर आपके परिवार से कोई भी पहले जो है राजनीति में उतरा है?
पहले भी मेरे हस्बैंड राजनीति में रहे हैं, वो एक नमोनीत किए हुए पार्षद थे और उन्होंने उस टाइम भी बड़े अच्छे काम करवाए हैं। और वैसे अब जब वो इस पद में नहीं है तब भी वो सबके साथ सहयोग करके, सबके साथ मिल करके काम करवाते हैं और सबका सहयोग करते हैं।
तो आप हमें बताइए कि आप मतलब लोगों का क्या सहयोग है आपके प्रति?
जैसे मैं लोगों के घरों में जा रही हूँ तो सभी भरपूर सहयोग दे रहे हैं और सभी ये चाह रहे हैं कि कोई अच्छा पार्षद जो अब इस वार्ड में उतरे और इस वार्ड की जो भी कमियां हैं उसको दूर करे।
तो मैम आप हमें बताइए कि आप लोगों के बीच जाकर कैसे अपना प्रचार प्रसार कर रहे हैं?
मैं जैसे लोगों के घरों में जा रही हूँ तो लोगों से मुझे भरपूर सहयोग मिल रहा है और वो चाह रहे हैं कि यहाँ पे कोई अच्छा पार्षद आए और इस वार्ड की जो भी कमियाँ हैं उनको दूर करे।
तो आप बताइए कि इस वार्ड नंबर छः में आपकी क्या प्राथमिकता रहेंगी, आप लोगों के लिए क्या क्या मतलब आगे करेंगी, विकास की योजनाएँ हैं जो आप लोगों तक पहुंचाएँगी वो आप क्या क्या करेंगी?
देखो जी, बाढ़ में जो भी असुविधाएँ हैं उनको दूर करने का कोशिश करूँगी और जैसे एक बड़े दिनों से मांग रही है कि यहाँ पे एक पार्क बनाया जाए तो जहाँ भी उचित स्थान होगा वहाँ पे पार्क बनाया जाएगा और उस पार्क का सबको फ़ायदा होगा। और जैसे कि यहाँ पे कोई भी बैठने के लिए, घूमने के लिए, आराम करने के लिए कोई भी जगह नहीं है तो वहाँ पे सारे लोग जो हैं उसका फ़ायदा, सारे शहर के लोग जो हैं उसका फ़ायदा ले सकते हैं। और जैसे कि सरकारी योजनाएँ जो कई योजनाएँ जो वो कागज़ों में सीमित रह जाती हैं तो मैं सारी योजनाओं को सब लोगों तक पहुंचाऊँगी और उसका भरपूर फ़ायदा दूँगी।
तो ये थी रजनी वर्मा की स्पेशल रिपोर्ट। उन्होंने बताया कि जो भी विकास की योजनाएँ होंगी, जो भी सरकारी योजनाएँ आएँगी, वो कागजा कागजी नहीं बल्कि लोगों तक पूरी पूरी पहुंचाई जाएँगी। और एक बात उन्होंने कही कि यहाँ पे है जो वार्ड नंबर छः में एक पार्क बनाया जाएगा, जहाँ पर जो है मतलब वार्ड के ही नहीं बल्कि पूरे शहर के लोग आकर वहाँ पे सैर कर सकते हैं, बैठ सकते हैं। तो ये थी एचटूडे की स्पेशल रिपोर्ट। मैं हूँ अनु शर्मा।